शुरू हो चुका है हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी हमारे संस्थान में महालक्ष्मी अनुष्ठान। क्या आप अब तक मेरे इस अनुष्ठान का हिस्सा नहीं बने तो मेरे इस सोशल मीडिया परिवार के लिए ये पूजा रखी गई है। आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़कर माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करें और इस अनुष्ठान का हिस्सा जरूर बने। मूल्यहीन व्यक्ति जो होते हैं वो केवल खाने पीने के लिए जीते हैं और मूल्यवान जो व्यक्ति होते हैं वे जीने के लिए खाते और पीते हैं। इसीलिए जीने के लिए खाइए पिए, बस खाने पीने के लिए जीवन अपना मत जी जिए, उसके बाद आपको वो जीवन बहुत बेकार दिखेगा। अपने लक्ष्य को बड़ा कीजिए, कुछ बड़ा सोचिए, अपना ध्यान रखिए और जितनी जरूरत हो उतना ही खान पान कीजिए। नमस्कार, मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस सोशल मीडिया परिवार में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 24 सितंबर मंगलवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले बात करते हैं आज के panchang की। तो अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि आज है, जो कि दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। मृगशिरा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि नौ बजकर चौपन मिनट तक रहेगा। उसके बाद आद्रा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मिथुन राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। व्यतिपात योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशा शूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो गुड़ खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं सीधा आज के दैनिक राशिफल पर। चूंकि श्राद्ध पक्ष चल रहा है, अतः आपको श्राद्ध पक्ष में कुछ ऐसे उपाय करने चाहिए जो कि आपके जीवन की शांति और घर में शांति का वातावरण बनाए रखे। तो इन उपायों को अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ जरूर रहें और आज के इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें और सुनें। तो शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। तीसरे भाव में वे मंगल के साथ में लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण करेंगे। ये योग आपके इनर स्ट्रेंथ को बढ़ाएगा। इस समय आपकी डिसीजन मेकिंग शानदार परिणाम आपके सामने खड़े करेगी, यानी आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस के दम पर आप जो भी डिसीजन लेंगे वो पॉजिटिव निकलेंगे। इस समय आपको छोटे भाई बहनों के साथ में भी अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताने का अवसर मिलेगा। आज का दिन आपके उत्तम धन लाभ की परिस्थितियों को लेकर आएगा। अपने पूर्वजों के निमित्त और गरीबों में धन और भोजन का दान अवश्य करें। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं वृषभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन कोई भी कार्य जल्दबाजी में न करें। सोच समझकर किए गए कार्यों का परिणाम आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव निकलेगा। कुटुंब में मान सम्मान बढ़ेगा। वहीं आपको अपने अपनों से बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन आप अपनी वाणी से सबको मोहित करते हुए नजर आएंगे और अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। इस पितृपक्ष के दौरान पितरों के नाम से 21 कन्याओं को भोजन कराएं और उन्हें वस्त्र जरूर भेंट करें। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि में आज के दिन चंद्रमा गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन आप बहुत पॉजिटिव होकर अपने कार्यों को करेंगे। आपका प्रभाव क्षेत्र बढ़ता हुआ दिखाई देगा। अटका हुआ प्रमोशन और इंक्रीमेंट भी मिल सकता है। आईपीएस, पुलिस, सेना, नेवी जैसे अगर डेयरिंग जॉब से आप जुड़े हुए हैं तो उसमें कुछ बड़ी सफलता आज के दिन आपको प्राप्त होगी। जातक को पितरों के नाम से पक्षियों को बाजरा खिलाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है। उसे नियंत्रित करने के लिए आपको बहुत बुद्धि और युक्ति की आवश्यकता रहेगी। आज के दिन जल्दबाजी में कोई भी जोश जोश में निर्णय न लें। सोच समझकर आगे बढ़ें और सोच समझकर डिसीजन लें। जातकों को बहते हुए जल में बादाम प्रवाहित करनी चाहिए। ये काम आप श्राद्ध पक्ष के किसी भी एक दिन कर सकते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में निर्णय न लें। आज के दिन रिश्तेदारों से किसी बात को लेकर बहस हो सकती है। आज के दिन आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ही अप रहेगा। आपका लेवल और सर्कल भी बढ़ता हुआ दिखाई देगा, पर निर्णय क्षमता में ओवर कॉन्फिडेंट होने की आवश्यकता नहीं है। गुरुवार का व्रत करें और केले के पौधे में जल अर्पित कर उसकी पूजा आराधना करें। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं कन्या राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे आपको जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन नहीं लेना है। सोच समझ कर लिए गए निर्णय आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव निकलेंगे। अधिकारी आपसे प्रसन्नचित नजर आएंगे और आपकी सहायता से आपकी कंपनी को फायदा होगा। जातकों को इस अवधि के दौरान अनाज और वस्त्रों का दान करना चाहिए। आप किसी निर्धन और असहाय व्यक्ति को अनाज का दान कर सकते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे आपको कोई भी कार्य नहीं करना चाहिए। नए कार्यों की शुरुआत के लिए प्लानिंग और स्ट्रैटेजी बनाना बहुत आवश्यक है। आज के दिन जो युवक युवतियां नौकरी की तलाश कर रहे हैं उनकी तलाश खत्म हो जाएगी। अगर आप ऑलरेडी जॉब में हैं तो आज के दिन प्रमोशन और इंक्रीमेंट के योग बनेंगे। अधिकारी आपसे प्रसन्नचित नजर आएंगे। आपको सर्वपितृ अमावस्या के दिन गरीब और अनाथ लोगों के बीच में भोजन और वस्त्रों का दान करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी और शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन कुछ शुभ समाचार आपको अपने काम से रिलेटेड मिल सकते हैं। गुप्त शत्रु समाप्त हो जाएंगे। आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और ससुराल वालों से तालमेल और सामंजस्य अच्छा देखने को मिलेगा। वृश्चिक राशि के जातकों को पितृपक्ष की अवधि के दौरान गर्म वस्त्र दान करने चाहिए। आप पांच गरीबों को कंबल और गर्म वस्त्र दान कर सकते हैं। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आपको अपने वर्क प्लेस पर बड़ा लाभ मिलेगा। व्यापार में आप अच्छी उन्नति करेंगे। आज के दिन कुछ नई कंपनीज के साथ आपका कोलैबोरेशन हो सकता है। लाइफ पार्टनर का पूरा सपोर्ट मिलेगा और आज के दिन आपकी कोई खोई हुई प्रिय वस्तु आपको पुनः प्राप्त हो जाएगी, जिससे आपके मन में सुकून और प्रसन्नता के भाव रहेंगे। श्राद्ध पक्ष के दौरान आपको पशु पक्षियों के बीच में दाने पानी का वितरण करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं मकर राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन आपको गोपनीय तरीके से अपने कार्यों को करना होगा। आज के दिन गुप्त प्लानिंग करके जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता जरूर मिलेगी। आज के दिन गलत मित्रों से थोड़ी सी दूरी बनाकर रखें। कोई भी कार्य करें तो उसमें जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। रुपए पैसों से संबंधित कार्यों में आज के दिन विशेष सफलता प्राप्त होगी। मकर राशि के जातकों को श्राद्ध पक्ष की अवधि में गंगा जल से स्नान करना चाहिए और ये उपाय आपको नियमित रूप से श्राद्ध पक्ष में करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन शिक्षा, अध्ययन, अध्यापन से जुड़ी हुई सारी कठिनाइयां दूर हो जाएगी। छात्रों को मनवांछित परिणामों की प्राप्ति होगी। खिलाड़ियों के लिए आज का दिन कुछ विशेष और शुभ समाचारों से भरा रहेगा। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। श्राद्ध पक्ष के किसी भी एक दिन पितरों के निमित्त ग्यारह श्रीफल लेकर और पितरों के नाम लेते हुए एक एक श्रीफल बहते हुए जल में प्रवाहित करें। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन फाइनेंशियली जो भी कार्य करें उसमें बहुत सतर्क रहें। किसी भी कार्य में लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। प्रॉपर्टी से संबंधित अटके हुए मामले आज के दिन आपके सॉल्व हो जाएंगे। वहीं आज के दिन आपको अपनी मदर से बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा। सामाजिक मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। ऐसी गाय को चारा खिलाएं, खिलाना उत्तम रहेगा जिसका अभी अभी बच्चा हुआ हो। अगर आप सक्षम हैं तो गौदान करना भी एक उत्तम उपाय है। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा सात। तो ये है 24 सितंबर मंगलवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।